पत्ती पत्नी का सच्चा प्यार तो कैसा होता है पत्ती पत्नी का सच्चा प्यार चलिए आज हम एक कहानी के जरीए देखते ही एक आदमी ने एक बहुत ही खुब सूरत लड़की से साधी की शादी के बाद दोनों ही जिन्दगी खुब बहुत प्यार से बुजर रही थी उबा उसे बहुत चाहता था और उसकी खुबसूरिती का तारिफ किया करता था लेकिन कुछ महीने के बाद लड़की चर्म रोग स्किन डिजिज से ग्रसित हो गई और धीरे धीरे उसकी खुबसूर्ती जाने लगी खुद को इस तरह देख उसके मन में डर सामने लगा कि यदि वह बच्शूरत हो गई तो उसका पती उससे नफरत करने लगेगा और उसकी नफरत बरदास नहीं कर पाएगी इस बीच एक तिन पती को किसी काम से सहर से बाहर जाना पड़ा काम खतम कर जब वह घर बापस लोट रहा था उसका एक्सिडेंट हो गया एक्सिडेंट में उसने अपनी दोनों आखे खो दी लेकिन इसके बाप जूद भी उन दोनों की जिंदगी समान तरीके से आगे बढ़ रही थी समय गुजरतर रहा और अपने चर्म रोब के कारण लड़की ने अपनी खूप सूरती पूरी तरह गबा दी वबद सूरत हो गई लेकिन अंधे पती को इस बारे में कुछ भी पता नहीं था इसलिए इसका उनके खुशाल विवाहित जीवन पर कोई प्रभाब नहीं पड़ा वब उससे उसी तरह प्यार करता रहा एक दिन उस लड़की की मौत हो गई पती अवा केला हो गया था वह बहुत दुखी था वह उस सहर को छोड़कर जाना चाहता था उसने अंतिम संसकार की सारी क्रिया विधी पूर्ण की और सक्स को छोड़कर जाने लगा सहर को छोड़कर जाने लगा तब ही एक दिन एक आदमी उसके पीछे से पुकारा और पास आकर कहा अब तुम बीना सहारे के अकेला कैसे चल पाओगे इतने सालों से तो तुम्हारी पत्नी तुम्हारी मदद किया करती थी पती ने जबाब दिया दोस्त मैं अंधा नहीं हूँ मैं बस अंधा होने का नाटक कर रहा था क्यूंकि यदि मेरी पत्नी को पता चल जाता कि मैं उसकी बद सूर्ती देख सकता हूँ तो यह उसे उसके रोक से भी ज़्यादा दर्दे देता इसलिए मैंने इतने साल अंधे होने का दिखावा किया वह बहुत अच्छी ही पत्नी थी मैं बस उसे खूश रखना चाहता था आपना थावा कि भी ज़्यादा थावा रखना रखना तर्दे लाव कि अव्यादा थावादाव रखना थावादाव पत्नी को मेरे चैनल को सस्क्राइब कर दीजी प्लीज